Exams Hub के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। UPSC Prelims की परीक्षा टलना लगभग तय हो चुका है। यह परीक्षा पहले 31 मई 2020 को होनी थी। क्या है इससे जुड़ी नई खबर, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल Exams Hub को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ होती है ज्ञान की बातें, आपकी एग्जाम की बातें सटीकता के साथ। न्यूज एजेंसी ANI को दिए गए एक recent interview में minister of state doctor Jitendra Singh ने एक बार फिर से दोहराया है कि UPSC Civil Services Prelims की परीक्षा जो कि 31 मई 2020 को होनी थी, उसे अगले आदेश तक स्थगित कर दिया जाएगा और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन 3 मई को UPSC खुद जारी कर देगा। इंग्लिश न्यूज़पेपर हिंदुस्तान टाइम्स को दिए गए इंटरव्यू में UPSC के एक मेंबर ने हाल ही में बताया था कि बोर्ड ने UPSC Civil Services Prelims 2020 की परीक्षा का एडमिट कार्ड तैयार कर लिया है और अगर वो चाहे तो इसे आज जारी कर सकती है, लेकिन इसमें सरकार की सहमति भी जरूरी है। जब उनसे प्रश्न किया गया कि कई राज्यों में कोरोना का प्रकोप ज़्यादा है, वहां पर कोरोना के मरीज ज़्यादा हैं, वहां पर एग्जामिनेशन कैसे करवा पाएगी UPSC, तब उनका जवाब था कि अगर किसी राज्य में कोरोना के हॉटस्पॉट ज़्यादा हैं तो वहां के छात्रों को दूसरे राज्यों में शिफ्ट कर दिया जाएगा और वहां पर उनकी एग्जामिनेशन करवाई जाएगी। लेकिन देश के जैसे हालात हैं इस वक्त और जैसे कोरोना के मरीज दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं, उसे देखते हुए साफ कहा जा सकता है कि UPSC भी अब चाह कर भी एग्जामिनेशन को अपने शेड्यूल्ड डेट पर नहीं करवा पाएगी। इसका अंदेशा हमें तभी लग गया था जब उन्होंने UPSC CAPF AC का नोटिफिकेशन 24 अप्रैल को जारी नहीं किया था। हमने तभी आपको बताया था कि UPSC Civil Services Prelims 2020 का परीक्षा टलना लगभग तय है। लेकिन अब मैं बात करूंगा कि चूंकि प्रीलिम्स की परीक्षा का टलना तय हो चुका है तो आपकी एग्जामिनेशन स्ट्रैटेजी कैसी होनी चाहिए। जाहिर सी बात है, अगर प्रीलिम्स परीक्षा 31 मई को होती तो आपकी प्रिपरेशन भी प्रीलिम्स परीक्षा के सिलेबस के आधार पर होती। आप ज़्यादा से ज़्यादा मॉक पेपर सॉल्व कर रहे होते और मेंस के सिलेबस को कुछ दिनों के लिए नज़रअंदाज कर देते। लेकिन अब जब प्रीलिम्स की परीक्षा टलना लगभग तय हो चुका है तो आपको प्रीलिम्स परीक्षा के साथ साथ मेन परीक्षा की भी तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी चाहिए और ऑप्शनल सब्जेक्ट्स पर विशेष ध्यान देना चाहिए। क्योंकि आपको ये बात तो मानकर चलनी चाहिए कि अब जब प्रीलिम्स परीक्षा जो कि चाहे जुलाई में हो, अगस्त में हो, जब भी हो, उसका रिजल्ट जब आ जाएगा तो मेन परीक्षा की तैयारी में आपको पहले की अपेक्षा काफ़ी कम समय मिलेगा। इसीलिए अब आपका फोकस दोनों ही परीक्षा पर इक्वली होना चाहिए। प्रीलिम्स पर आप अभी थोड़ा ज़्यादा फोकस दे सकते हैं, लेकिन मेन परीक्षा को आपको नज़रअंदाज बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। जहां तक सवाल है सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स की परीक्षा ऑनलाइन होने का, तो मैं आपको स्पष्ट रूप से बता देना चाहूँगा कि इस वर्ष सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स की परीक्षा ऑनलाइन होने की कोई खबर नहीं है, इसीलिए आपको इस संदर्भ में ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है।